मेश टाजिटिव कोई बड़ा फैसला लेना है तो ठीक से सोच विचार कर ही काम करें लोगों की राएग और से सुने, मदद करने और मदद लेकर आगे बढ़ने का गिन है पैसों के किसी उलजे हुए मामले को सुलजाने में कोई अधिकारी या बड़ा आदमी आपकी मदद कर सकता है दूसरों की मदद करने के कई मौके भी आपको मिल सकते हैं दोस्तों की मदद से भी आपको फायदा होगा आज आपकी जिन लोगों से मुलाकात होगी वे भी आगे चलकर आपके लिए मददवार साबित हो सकते हैं नए लोगों से मिलने में जरा भी ना हिचकी चाहे समय आपके साथ है बिजनिस में जोखिन संभव है लेकिन आपको सफलता जरूर मिल सकती है नेगेटिव कुछ पारिवारित मामलों में मधुर्ता कम हो सकती है इमिज खराब होने की टेशन से भी आज आज आप परेशान रहेंगे सिहत को लेकर सावधान रहें क्या करें घर या आफिस की सफाई करवाएं फाल्तू कागज या रद्धी बेच दे लब पार्टनर से फाल्तू बातों पर भस हो सकती है लेकिन थीरे थीरे सब ठीक भी हो जाएगा करियर यात्रा पर जाने का प्रोग्राम है तो खुशी खुशी जाएं यात्रा सुख़द रहेगी स्टूडेंट्स के लिए समय कुछ परिशानियों भरा हो सकता है ये उथकी सी बुजूर्ग की सेहत के कारण आपको टेंशन हो सकती है खुद की सेहत का भी ध्यान रखे रिश्टा जेटिव अपने काम पर ध्यान दे मेहनत करे फायदा होगा पाफिस में काम ज्यादा रहेगा इससे आपको भी फायदा होगा आज आपको निजी कारणों से कुछ त्याग भी करना पड़ सकता है यात्रा का कोई कार्यक्रम अचानक स्थगित हो सकता है जिससे आपको ही फायदा होगा आपके लिए कुछ दोस्तों को छोड़कर अधिकारियों से लेकर साथ काम करने वालों तक बहुत से लोग मददगार रहेंगे नौकरी के नए अफसर या नौकरी प्रक्ति के कुछ मौके आपको मिल सकते हैं आपके काम काज पर बास की नज़रे रहेगी कार्यक शेत्र में उम्मीद से ज्यादा सफलता मिलेगी कला के प्रती रुजान बढ़ेगा संतान के काम संतोष दिलाएंगे आज आपको रुका हुआ पैसा वापस मिल सकता है नेगितिल सरल काम कठेन साबित हो सकता है या काम काज का बोच भी अचानक बढ़ सकता है सावधान रहे लेंदेन के मामलों को पले निपटाने की कोशिश करे क्या करे किसी मंदिर में घी का दीपत लगाए लव पार्टनर को सम्मान और स्योग देना जरूरी है अपने मन का डर्या जरूरी बाते पार्टनर से शेयर करे करियर बिजनेस के लिए समय अच्छा है मेहनत से काम करें सफलता जरूर मिलेगी स्टूडेंट्स के लिए समय नकार आत्मक हो सकता है हेल्थ सेहत को लेकर सावधान रहे, वात रोग भी हो सकते हैं मिथुन पाजियटिव अपने कामकाज पर बारी की से ध्यान दे कोई छोटी सी चीज आगे जाकर आपके लिए मत्वपूर्ण हो सकती है अचानक आपको कामकाज में आनन्दा सकता है कोई बात आपको खुश कर सकती है, आर्थिक रूप से भी दिन अच्छा है आज नौकरी धंधे की चिंता भी खत्म हो सकती है रोजमर्रा के मामलों में सफलता मिल सकती है आप परिवार के किसी सदस्य की बात का बुरा ना माने तो अच्छा रहेगा आज आप अपनी नैतिक जिम्मेदारिया निभा लेंगे दोस्तों से मतभेद है तो खत्म हो सकते है नेगेटिल गुस्से पर सहयम जरूरी है गुस्से के कारण आपके बहुत से काम भी बिगर सकते है सावधान रहे, आज वाहन की जाच करा ले आपको गलत फहमी भी हो सकती है कोई पुरानी बात भी आपको परेशान कर सकती है क्या करे सिक्का मिट्टी में गाड़े लव पार्टनर के साथ समय बीतेगा पार्टनर आपकी भावनाओं को सम्मान देगा करियर पार्टनर्शित के लिए समय अच्छा है नौकरी पेशा लोगों के प्रमोशन के मौके मिल सकते हैं विद्यार्थियों को सफलता मिल सकती है हेल्थ सेहत में फले से सुधार हो सकता है पुराने रोग भी खत्म होने के योग है कर ताजिटिव दिन की शुरुआ आप तो अच्छी रहेगी दूर स्थान से भी कोई अच्छी खबर मिल सकती है पैसों की स्थिती में सुधार करने का कोई ठोस मौका आपको मिल सकता है लोग भी आपके लिए मददगार हो सकते हैं आपको करजा चाहिए तो आसानी से मिल सकता है आपके लिए दिन मिला जुला फल देने वाला रहेगा, लोगों से स्योग मिलेगा, रोजमर्रा के काम भी समय पर पूरे हो जाएंगे, इसका फायदा आने वाले दिनों में मिलेगा, नेगेटिव तन्मन में सुस्ती हो सकती है, आज आपको कोई नया काम शुरू नहीं करना जरूरी काम तल भी सकते हैं, बने बनाए काम आज बिगर सकते हैं, आपको विवादों का सामना करना पड़ सकता है, ज्यादा आतर काम या तो अटकते रहेंगे या मुश्किल से ही पूरे हो पाएंगे, वैचारिक असंतोश भी हो सकता है, रिष्टों के बारे में कोई नय या फैसला ना करें, कुछ गंभीर विशय सामने आ सकते हैं, यात्रा का कार्यक्रम भी अचानक बन सकता है, विया पारिक स्वदे आपके फेवर में नहीं होंगे, पारिवारिक स्योग भी कम ही मिल पाएगा, क्या करें पार्वती जी को प्रणाम करें, लब-लब लाइफ अ सकते हैं, फेल्थ सेहत के मामले में दिन अच्छा है, थोड़ी सी थकान और सुस्ती रहेगी, सिंग टाजेटिर कामकाज और नौकरी थन्थे के मामलों में प्रग्ति होगी, आप खुश रहेंगे, आप खुद में ही खो सकते हैं, आज आप किसी दोस्त, परिचेत्यारिश्टेदार के लिए बहुत काम के व्यक्ति साबित हो सकते हैं, आप में बहुत ज्यादा उर्ज समया भी रहेगी, आप कई तरह की परिशानियों को निपटाने की पूरी कोशिश करेंगे और इसमें बहुत हद तक सफल हो सकते हैं, समस्या का समाधान भी निकाल सकते हैं, आज आप सियोग पूर्ण रवया रखें तो समय आपके लिए सकारात्मक रहेगा, पुरानी समस् सकती है, प्रेमी का मूड ठीक हो सकता है, अविवाहित लोगों के लिए समय अच्छा है, विवाहित लोगों को पार्टनर से स्योग मिलेगा और सफलता भी मिलेगी, रोजमर्रा के काम समय से पूरे होंगे, प्रसन्नता और बेफिक्री के मापॉल में दिन बीच सकता है, व आप किसी भी तरह का रिस्क ना ले, ये आपके लिए हानिकारक भी हो सकता है, किसी पर जल्दी से भरोसा भी ना करे, आसपास के लोगों की बातों में भी आने से बचे, क्या करे धनिया पाउडर घ्री में सेख कर खाए, लब कोई जरूरी फैसला जीवन साथी को बता कर ही है, हिल्थ जोडों का दर्द और मौसमी बीमारियां आपको परिशान कर सकती है, कन्या पाज एटिवाज आपको कुछ रोचक अफसर मिल सकते हैं, अपना रवैया जितना स्योग पूरण रखेंगे, आपके लिए उतना सकार आत्मत दिन रहेगा, दिमाग में कई तरह के व इडिया आ सकते हैं, बनाई गई कुछ योजनाय भी पूरी हो सकती है, सुथ सुर्विधा का फायदा मिलेगा, आज आपकी प्रतिष्ठा बढ़ सकती है, आप खुश रहेंगे, माताफिता से मधुर संबंथ रहेंगे, बिजनिस में नए एग्रीमेंट भी हो सकते हैं, जि कुश्मनों का साम ना करना पड़ेगा, बेकार के काम में समय बीतेगा, निजी संबंधों के मामलों में किसमत का साथ नहीं मिलने से परिशान रहेंगे, खान पान में सावधान रहें, कुछ काम में आप अती कर सकते हैं, आज आपका फालतू खर्चा और बढ़ भी सकता है क्या करें पानी में टूबून बदूत मिलाकर नहाएं, लवलव लाइफ सामान्य रहेगी, पुरानी बातों से मतभेद हो सकते हैं, प्यार भी रहेगा, करियर अधिकारियों से स्योग मिलेगा, प्रमोशन के योग भी बन रहे हैं, स्टूडेंट सालस्य और थकान से रहेंगे, हेल्थपेट के रोब हो सकते हैं, मसालेदार चीजों का परहेच करें, तुला पाजेटिव मन में सकारात्मक्ता रखें, तो घर अपरिवार से लेकर आफिस तक सब अच्छा रहेगा, परिवार की समस्या थीरे थीरे सुलच जाएगी, किसी दोस्तिया प्रेमी क साथ चल रही उल्जन खत्म हो सकती है, आपके आसपास के और आपसे जुड़े हुए ज्यादातर लोग संतुष्ट रहेंगे, आज आप अपनी उर्जा किसी रचनात्मक काम में भी लगा सकते हैं, इससे आप बहुत हद तक सफल हो जाएंगे, आपकी बनाई योजनाय भी पूरी हो सकती है, आज आप अपनी बातों से आसपास के लोगों को प्रभावित करेंगे और अपने सोचे हुए काम पूरे करवा सकते हैं, नेगेटिव आप जो भी काम करें, उसके नतीजों को ध्यान में रखकर करें, हो सकता है, आज किये गए कामों से आने वाले दिनों में आप परिशान रहेंगे, गलत फहमी भी हो सकती है, आपको हर काम सावधानी से ही करना चाहिए, स्वार्थी लोगों से कांटेक्ट होने से आपको नुकसान हो सकता है, विरोधी प्रभल रहेंगे, परिस्थिती आपके विरोध में भी हो सकती है, बोलने में ध्यान रख करियर आज बिजनेस और नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन सामान में रहेगा। विद्यार्थी कड़ी मेहनत के बाद ही सफल हो पाएंगे। हेल्थ सेहत को लेकर चिंता बनी रहे सकती है। भोजन में सावधानी रखें। विष्चिताजितिव आसपास और साथ के लोगों से मदद मिलेगी। सोचे हुए काम पूरे हो जाएंगे। घर में छलपहल रहेगी। कोई सुधार या मरम्मत का काम भी हो सकता है। मकान बदलना चाहते हैं तो उस पर भी विचार हो सकता है। संतान की तरक्की होगी। माता पिता से संबंधों में सुधार हो सकता है। लव लाइफ में भी फ्ले से ज्यादा सुधार आ सकता है। नए कामों की योजना बनेंगी। साथ के लोगों से स्योग मिलेगाने गितिर थोड़ी परेशानियों वाला दिन हो सकता है। आप कोई भी नया फैसला लेने से बचे मानसिक तनाव ज्यादा हो सकता है आज आप किसी गलत सूचना के कारण गलत दिशा में आगे बढ़ सकते हैं सावधान रहे किसी भी सूचना पर आंख बंद करके विश्वास ना करे आपके घर के नल्या पानी का स्रोत मुख्य द्वार से बानी तरफ पड़ता है तो घर में पीने के पानी की समस्या भी हो सकती है उत्ते जिना पर नियंतरन रखे जो सोच रखा था वहे काम समय पर होने में थोड़ी परेशानिया आ सकती है क्या करें सोंफमिश्री खाए लव पार्टनर सरप राइज दे सकता है प्रेम और स्योग भी मिलेगा करियर परिवार और कार्यस्थल पर खर्चा और बढ़ सकता है बिजनिस वालों के लिए दिन अच्छा है स्टूडेंट्स के लिए दिन ठीक नहीं है कुछ ज्यादा ही मेनत हो सकती है हेल्थपेट की परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है धनू पाजेट चंद्रमा अच्छी स्थिती में रहेगा और आपके काम भी पूरे होंगे आज आपको मियनत का पूरा फायदा भी मिलेगा कोई अच्छी खबर या बड़ी सफलता की खुशी आपको मिल सकती है अचानक फायदा हो सकता है आपको जल्दी ही कुछ एक स्प्रा आमदनी होने के योगबन रहे है आज किसी निवेश का या बचत योजना की शुरुआत करने का फैसला करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी किये गए निवेश से लंबे समय तक फायदा मिलेगा बातचीत में आप बहुत सफल रहेंगे और कई लोगों से हर तरह के विश्यों पर बात हो सकती है बिजनेस अच्छा चलेगा आपको आसपास के लोगों से स्योग मिलेगा नेगेटिव घर अपरिवार के कुछ मामलों पर काफी समय खर्च हो सकता है कुछ मामले तनाव पूर्ण भी हो सकते हैं कुछ दोस्तों से समय पर मदद नहीं मिलने से आपका मूड भी खराब हो सकता है क्या नक्रे टांसमेटिक चीजों पर पैसा खर्च ना करें लव पार्टनर आपकी भावना समझेगा दिन अच्छा रहेगा करियर बिजनिस को लेकर टेंशन दूर हो सकती है कोई निवेश सोच समझ कर करें कामर्स में करियर बनाने वालों को सफलता मिलेगी मेडिकल चात्रों को भी सामान में सफलता प्राप्त होगी हेल्थ जोडों का दर्ग परेशान कर सकता है मकर पाजिय टिवाज आप निराशावादी मानसिक्ता पर काबू करने की कोशिश करेंगे आप इसमें सफल हो जाएंगे आप थीरे थीरे अपनी रंगत और रोनक में लोटने लगेंगे कोई बहुत प्रभाशाली बात भी कह सकते है या जो भी कुछ कहेंगे लोग उसे सुनना चाहेंगे पैसों की स्थिती में सुधार लाने की पूरी कोशिश भी करेंगे और सफल हो जाएंगे आने वाले समय में आपकी आर्थिक स्थिती और बेतर हो जाएगी परिवार के लोग आपके लिए मददवार रहेंगे भागयोदे कराने वाली कोई घटना भी हो सकती है सोचे हुए काम पूरे हो जाएंगे आधी अथूरी जानकारी अपडेट हो जाएगी आपको धन लाब होगा परिटनर के साथ पूरी बात शेयर करें दोस्तों से सलहा ले आपकी कार्य कुशलता बढ़ेगी मान सम्मान भी बढ़ेगा नेगेटिवाप आज अपनी जेब और बजट से ज्यादा धन खर्च करने को लेकर सावधान रहे भावनाओं में बहकर बोलने से नुत्सान भी हो सकता है खर्च में कमी करना जरूरी है क्या करें सुबह उठकर बिना बोले कांटेदार पौथे में तामडे के लोटे से पानी डाले लवसमय पार्टनर के साथ बीतेगा आपकी सहत अच्छी रहेगी करियर बिजनेस में किसी नई चीज पर आपका थ्यान रहेगा कुछ स्टूडेंट्स को उम्मीद से ज्याद आप रिर्णाम मिल सकता है हिल्था आपकी सहत अच्छी रहेगी ठकान मिटेगी कुम्ट पाजिटिव आपके लिए दिन अच्छा है आज वैसा ही नतीजा आपको मिलेगा जैसा आप चाते है मन में स्थिर्टा रहेगी कुछ रूके हुए काम समय से पूरे हो जाएंगे स्थिती आपके लिए बेतर बन सकती है अपना ध्यान अपने महत्व के काम काज़ पर ही रखे कोई खास मीटिंग हो सकती है किसी से मिलने जा सकते है या किसी से कोई बात भी मनवा सकते है आपके ज़्यादा आतर काम अचानक ही पूरे होंगे आपके कामों का जो भी नतीजा मिले उसे मान ले घर परिवार और नौकरी धंधे की परेशानिया आज कम हो सकती है प्रेव्यक्ति से मुलाकात हो सकती है आपके ज्यादा आतर फैसले सही हो सकते है नेगेटिव मन में कोई शंका आ सकती है आपका मन मेनत पर कम ही रहेगा जीवन साथी की सहत संबन्थी चिन्ता से आप परेशान हो सकते है किसी को उधार देने से सावधान रहे उधारी ना करें तो ही अच्छा है क्या करें लक्ष्मी जी को हल्दी, केसर और चंदन का तिलक लगाए लव पार्टनर के प्रती अपना व्यवहार सुधार ले करियर वातावरण वैसा ही रहेगा समस्याई भी बनी रहेंगी स्टूडेंट्स के लिए दिन सामान में रहेगा कुछ नया नहीं होगा पढ़ाई में मन लगेगा साथियों से मदद भी मिलेगी हेल था आज आपकी सेहत भी पले से सामान ने रहेगी पेट के रोग भी खत्म हो जाएंगे मीन पाजिटिव जीवन साथी से जरूर हिम्मत मिलेगी इंकम सामान ने रहेगी रुका हुआ पैसा मिल सकता है नए कामों की प्लानिंग करेंगे परिशानियों के बावजूद खुद को संभाल लेंगे मन में चल रही बातें किसी से शेहर नहीं करेंगे तो ही आप आगे बढ़ेंगे काम में मन लगा रहेगा हालां की कुछ काम मन मार कर करने होंगे और आप करेंगे भी इससे आज तो आपको फायदा होगा ही साथ ही आने वाले दिनों में भी फायदा मिलेगा आज आप नए लोगों से मिलेंगे चुक चाप लोगों के काम काज पर नजर रखें कुछ नया सीखेंगे अधिकारी आज आपके काम और आपके व्यभार से प्रभावित हो जाएंगे पाफिस में सब ठीक भी रहेगा इससे आपको फायदा होगा नेगेटिव आपके कुछ काम पूरे नहीं हो पाए तो टेंशन ना ले बहुत से मामलों में आप खुद पर कंट्रोल कर लेंगे पुरानी कोई बात भी आपको परेशान कर सकती है आर्थिक तंगी के कारण आपका कानफिदेंस डगमगा सकता है आपके पास पैसा कम ही ठीकेगा वाद विवाद और किसी भी प्रकार की भस से बचे किसी खास काम में देरी हो सकती है सोचे हुए धंग से पूरे नहीं हो पाएंगे उम्मीद से ज्यादा खर्चा होने पर भी आप परेशान हो सकते हैं नकार आत्मा क्विचारों को व्यक्त ना करें धैरे रखे और समय के अनुकूल होने का इंतजार करें कुछ निजी मामलों को सुलजाना भी आपके लिए कठिन हो सकता है क्या ना करें घर से निकलने के बाद पीछे मुड़करन देखें लव पार्टनर के लिए कोई मंगा गिफ्ट भी आज आप खरीद सकते हैं लव लाइफ के लिए दिन अच्छा रहेगा करियर कार्यस्थल पर वातावरन खुशनुमा रहेगा रुका हुआ पैसा मिल सकता है स्टूडेंट्स के लिए समय अनुकूल रहेगा धेल्थ सेहत के मामले में दिन ठीक ठीक ही रहेगा पुराने रोग भी खत्म हो सकते हैं